हेलो बच्चों बच्चों पिछली क्लास में हमने स्टार्ट किया था अपना टॉपिक सॉल्ट्स तो आज उसी को आगे कंटिन्यू करते हैं। आ, पिछली क्लास में हमने पढ़ा था स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड तो उसमें देखा था स्ट्रॉन्ग एसिड हमारे पास होते हैं hydrochloric acid sulphuric acid nitric acid और वीक एसिड में हमने देखा था acetic acid formic acid carbonic acid और उसी तरह से हमने देखा था कि स्ट्रॉन्ग बेस हमारे पास होते हैं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सोडियम हाइड्रोक्साइड और उसी तरह से वीक बेस हमारे पास कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड या फिर अमोनियम हाइड्रोक्साइड। तो आज हम इन्हीं के ऊपर कुछ बात करने वाले हैं तो इनको थोड़ा सा आप मेमोराइज़ कर लीजिएगा ताकि आगे समझने में आसानी हो। तो आज का जो टॉपिक हमारा है पीएच ऑफ़ सॉल्ट सॉल्यूशन, कि जैसे एसिडिक अगर हमारे पास सॉल्यूशन होगा, मतलब एसिड का अगर हमारे पास कोई सॉल्यूशन है तो उसका पीएच लेस देन सेवन होता है, और बेस का जो हमारे पास सॉल्यूशन होता है उसका पीएच सेवन से बड़ा होता है, ये हम लोगों ने पढ़ा था। लेकिन सॉल्ट का पीएच लेवल क्या होता है? तो जनरली ये माना जाता है कि सॉल्ट का जो पीएच होता है एग्जैक्टली सेवन होता है या सेवन के आसपास होता है, जबकि ऐसा नहीं होता। कुछ सॉल्ट हमारे पास होते हैं जिनका पीएच वैल्यू सेवन के इक्वल होता है। <clears throat> कुछ हमारे पास सॉल्ट होते हैं जिनका पीएच वैल्यू सेवन से कम होता है, मतलब एसिडिक सॉल्ट होते हैं, और कुछ हमारे पास सॉल्ट होते हैं जिनका पीएच वैल्यू सेवन से ज़्यादा होता है, तो वो हमारे पास बेसिक सॉल्ट होते हैं। तो पीएच के बेसिस पे सॉल्ट हमारे पास तीन कैटेगरी में डिवाइड हो गए, एक कौन सा न्यूट्रल, एक एसिडिक सॉल्ट और एक कौन सा बेसिक सॉल्ट। तो तीन तरह के सॉल्ट हो गए, न्यूट्रल सॉल्ट, एसिडिक सॉल्ट और <clears throat> बेसिक सॉल्ट। तो अगर कोई सॉल्ट है जिसका पीएच वैल्यू एग्जैक्टली सेवन है <clears throat> तो हम बोलेंगे कि वो सॉल्ट कैसा है, न्यूट्रल है। अगर हमारे पास कोई ऐसा सॉल्ट है जिसका पीएच वैल्यू लेस देन सेवन है तो वो क्या कहलाएगा, एसिड एसिडिक सॉल्ट कहलाएगा। और अगर हमारे पास कोई ऐसा सॉल्ट है जिसका पीएच वैल्यू सेवन से ज़्यादा है तो वो हमारे पास बेसिक सॉल्ट कहलाएगा। तो ये कुछ हमारे पास एग्जाम्पल हैं कि सोडियम क्लोराइड, इसकी पीएच वैल्यू क्या है, सेवन है, तो सोडियम क्लोराइड सॉल्ट होता है, तो इसकी पीएच वैल्यू सेवन का मतलब ये हुआ कि ये हमारे पास न्यूट्रल सॉल्ट हो गया। अगला हमारे पास एग्जाम्पल है अमोनियम क्लोराइड। अमोनियम क्लोराइड की जो पीएच वैल्यू होती है वो होती है सिक्स, तो इसका मतलब ये हुआ कि लेस देन सेवन है तो एसिडिक सॉल्ट कहलाएगा। और ये अगला एग्जाम्पल हमारे पास है सोडियम कार्बोनेट, इसकी पीएच वैल्यू होती है नाइन, इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारे पास बेसिक सॉल्ट हो गया, क्योंकि पीएच वैल्यू सेवन से ज़्यादा का मतलब है कि वो हमारे पास बेस बेस कैटेगरी में आ जाता है। ओके, <clears throat> अब बात आती है कि ऐसा क्यों है, तो उसको भी देख लेते हैं कि अगर कोई सॉल्ट स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के मिलने से बना है तो वो क्या कहलाएगा, न्यूट्रल सॉल्ट कहलाएगा।
अगर कोई एसिड सॉल्ट हमारे पास स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से मिलने से बना है तो वो एसिडिक सॉल्ट कहलाएगा। और अगर कोई सॉल्ट स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड के मिलने से बना है तो वो क्या कहलाएगा? बेसिक सॉल्ट कहलाएगा। लेकिन ऐसा होता क्यों है? तो इसका एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको देना चाहूँगा कि आप लोगों ने मैथ में नंबर लाइन पढ़ी होगी, है ना? कि बीच में क्या होता है, ज़ीरो, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, मतलब यहाँ पे सारी की सारी साइड क्या आते हैं, पॉजिटिव नंबर आते हैं। उसी तरह से लेफ्ट हैंड साइड में, ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड में क्या होता है, minus one, minus two, minus three. तो ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड में सारे के सारे नंबर क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं। और ज़ीरो हमारे पास इकलौता नंबर होता है जो ना ही पॉजिटिव होता है और ना ही नेगेटिव होता है। ऐसा ही कुछ पढ़ा था कि <clears throat> हमारे पास नंबर की तीन कैटेगरी होती हैं कि या तो वो पॉजिटिव नंबर होगा या या तो वो नेगेटिव नंबर होगा या फिर वो ना ही पॉजिटिव नंबर होगा ना ही नेगेटिव नंबर होगा। और इकलौता नंबर वो कौन सा होता है, ज़ीरो होता है। तो इसी के बेसिस पे मैं आपको थोड़े सॉल्ट का कंसेप्ट समझाना चाहूँगा कि हम लोगों ने पढ़ा कि एसिड बनता है हाइड्रोजन आयन की वजह से, कि एसिड अपनी एसिडिक प्रॉपर्टी शो करता है जब वो हाइड्रोजन आयन देगा, और बेस अपनी बेसिक प्रॉपर्टी शो करता है जब वो हाइड्रोक्साइड आयन देगा। तो हमने देखा कि हाइड्रोजन आयन क्या है, पॉजिटिव आयन है, और हाइड्रोक्साइड आयन क्या है, नेगेटिव आयन है। तो अगर प्लस और माइनस कंबाइन होंगे, और न्यूट्रल का मतलब क्या होता है कि नाइदर पॉजिटिव नॉर नेगेटिव, तो वो क्या देगा, ज़ीरो देना चाहिए। अगर न्यूट्रल बनाना है तो क्या मिलना चाहिए, ज़ीरो मिलना चाहिए। ठीक है, तो इसका छोटा सा कंसेप्ट मैं लेना चाहूँगा कि अगर मान लो कि मैं प्लस टू को ऐड करता हूँ माइनस टू में, तो आंसर क्या आता है, ज़ीरो आता है। अगर मैं प्लस थ्री को ऐड करता हूँ माइनस टू में, तो आंसर क्या आएगा, प्लस वन आ जाएगा। और अगर मैं माइनस थ्री को ऐड करता हूँ प्लस टू में, या फिर आप कह सकते हैं कि प्लस टू को ऐड करता हूँ माइनस थ्री में, तो ये हमें क्या देगा, माइनस वन देगा। तो इस बात से क्या देखा कि अगर हमारे पास हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन इक्वल अमाउंट में प्रेजेंट हैं, तो सारे के सारे आयन एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देंगे। <clears throat> हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देंगे। तो यहाँ पे हाइड्रोजन आयन हाइड्रोक्साइड आयन बराबर है, दो हाइड्रोजन आयन है, दो हाइड्रोक्साइड आयन है, दोनों ने क्या करा, एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर दिया। तो हमारे पास क्या बना, न्यूट्रल सॉल्ट बन गया। <clears throat> लेकिन अगर हाइड्रोजन आयन ज़्यादा हुए और हाइड्रोक्साइड आयन कम हुए तो हाइड्रोजन आयन बच जाएंगे कि दो तो हाइड्रोक्साइड आयन ने दो हाइड्रोजन आयन को तो न्यूट्रलाइज कर दिया, लेकिन एक हाइड्रोजन आयन बच जाएगा, तो वो हमें कैसा सॉल्ट देगा, एसिडिक सॉल्ट देगा। उसी तरह से अगर हाइड्रोजन आयन कम हुए और हाइड्रोक्साइड आयन ज़्यादा हुए तो वो हमें क्या देगा, <clears throat> बेसिक सॉल्ट देगा।
तो यही हम लोगों ने पढ़ा कि अगर स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड का मतलब कि हाइड्रोजन आयन ज़्यादा है, ठीक है, और स्ट्रॉन्ग बेस का मतलब कि हाइड्रोक्साइड आयन भी ज़्यादा है। तो अगर हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन इक्वल अमाउंट में प्रेजेंट हो तो वो एक दूसरे को इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर देते हैं और हमें जो सॉल्ट मिलेगा वो कैसा सॉल्ट मिलेगा, न्यूट्रल सॉल्ट मिलेगा, ठीक है। अब स्ट्रॉन्ग एसिड मतलब क्या, हाइड्रोजन आयन ज़्यादा है, और वीक बेस मतलब क्या कि हाइड्रोजन आयन कम है। तो अगर हाइड्रोजन आयन ज़्यादा है और हाइड्रोक्साइड आयन कम है तो हाइड्रोक्साइड आयन सभी हाइड्रोजन आयन को न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा और वो कैसा सॉल्ट देगा, एसिडिक सॉल्ट देगा। उसी तरह से अगर स्ट्रॉन्ग बेस है और वीक एसिड है तो वीक एसिड का मतलब हुआ <coughs> कि वो हमें हाइड्रोजन आयन तो कम देगा लेकिन हाइड्रोक्साइड आयन ज़्यादा देगा। <coughs> तो हमारे पास जो सॉल्ट बनेगा वो कैसा बनेगा, बेसिक सॉल्ट बनेगा, ठीक है, कि सारे के सारे हाइड्रोक्साइड आयन न्यूट्रलाइज नहीं हो पाएँगे और सॉल्ट कैसा मिलेगा, बेसिक सॉल्ट मिलेगा। तो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि अगर कोई सॉल्ट बना है तो वो किन किन एसिड और बेस से मिलके बना है। तो उसी को थोड़ा रिकॉल करता हूँ कि पॉजिटिव आयन किसकी वजह से आता है, बेस की वजह से, और क्लोराइड आयन किसकी वजह से आता है, नेगेटिव एसिड की वजह से। तो अगर ये सोडियम है तो किससे बना होगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड से। और अगर ये क्लोरीन है तो एसिड कौन सा होगा, एच सी एल होगा। तो एच सी एल और N A O H, N A O H क्या होता है हमारे पास, स्ट्रॉन्ग बेस होता है, और एच सी एल क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। तो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस ने मिलके क्या बनाया, न्यूट्रल सॉल्ट बनाया, जिसकी पीएच वैल्यू क्या है, सेवन है। अब बात करते हैं अमोनियम क्लोराइड। तो अमोनियम क्लोराइड में अमोनियम का बेस क्या बनेगा, N H four O H, और क्लोराइड का जो एसिड होगा वो कौन सा होगा, एच सी एल होगा। इसका मतलब स्ट्रॉन्ग तो एसिड है और वीक बेस है, तो वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड हुआ तो क्या मिलेगा, एसिडिक प्रॉपर्टी मिलेगी, ठीक है, एसिड स्ट्रॉन्ग है ना, अगर दोनों के दोनों स्ट्रॉन्ग हो तो न्यूट्रल हो जाता है, लेकिन अगर जो स्ट्रॉन्ग होगा वो अपनी प्रॉपर्टी शो करेगा। तो अगर स्ट्रॉन्ग एसिड है और वीक बेस है तो एसिडिक प्रॉपर्टी हो जाएगी, तो पीएच वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स आ गई। और सोडियम कार्बोनेट, तो सोडियम कार्बोनेट बना होगा N A O H, sodium hydroxide, और कार्बोनेट आया होगा H two C O three, carbonic acid से। तो इसका मतलब हुआ कि एसिड इस बार क्या है, वीक है, और बेस इस बार क्या है, स्ट्रॉन्ग है। तो स्ट्रॉन्ग तो बेस है और वीक एसिड है, तो स्ट्रॉन्ग बेस होने की वजह से जो सॉल्ट होगा उसकी प्रॉपर्टी कैसी होगी, बेसिक होगी। तो सॉल्ट कैसा मिलेगा, बेसिक सॉल्ट मिलेगा, और इसकी पीएच वैल्यू कितनी दी हुई है, नाइन दी हुई है, है ना, सिंपल कंसेप्ट है। और उसी तरह से एक ये टेबल दी हुई है कि अगर स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग बेस है, तो स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग मिलके क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज कर देते हैं एक दूसरे को, तो क्या मिलेगा, न्यूट्रल सॉल्ट मिलेगा। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग बेस होता है, H C L hydrochloric acid क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, तो इसने हमें क्या दिया, न्यूट्रल सॉल्ट दे दिया, सोडियम क्लोराइड दिया, है ना।
उसी तरह से अगला हमारे पास एग्जाम्पल स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस। तो स्ट्रॉन्ग एसिड है तो सॉल्ट कैसा मिलेगा, एसिडिक नेचर का मिलेगा। तो एग्जाम्पल दिया हुआ है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड हुआ और अमोनियम हाइड्रोक्साइड हुआ। अमोनियम हाइड्रोक्साइड वीक बेस होता है तो जो सॉल्ट बनेगा वो कैसा बनेगा, एसिडिक सॉल्ट बनेगा। उसी तरह से अगला, अगला एग्जाम्पल हमारे पास है कि अगर वीक एसिड हुआ और स्ट्रॉन्ग बेस हुआ तो सॉल्ट कैसा मिलेगा, बेसिक मिलेगा, ठीक है। तो ये हमारे पास है acetic acid C H three C double O H और ये हमारे पास है सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो एसिड कैसा है, वीक है, और बेस कैसा है, स्ट्रॉन्ग है, तो इस वजह से जो सॉल्ट मिलेगा वो कैसा मिलेगा, बेसिक मिलेगा। और आ, एक और हमारे पास एग्जाम्पल है कि वीक एसिड और वीक बेस मिलके न्यूट्रल सॉल्ट बना सकते हैं, है ना, कि हाइड्रोजन आयन भी कम हो गए और हाइड्रोक्साइड आयन भी कम हो गए, तो सॉल्ट कैसा मिलेगा, न्यूट्रल मिलेगा, मतलब वो आ, दोनों एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करने के लिए सफिशिएंट अमाउंट में होंगे। तो ये हमारे पास एक और एग्जाम्पल हो गया। तो ये हमने पिछली क्लास में किया था, पिछले लेक्चर के अंदर ये वाली टेबल। तो बस हमें यहाँ पे ये देखना है कि हमारे पास जो सॉल्ट है वो न्यूट्रल है, एसिडिक है या फिर बेसिक है। तो बस दिमाग में ये रखना है कि हमारे पास स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है और स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा है। तो सल्फ्यूरिक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग बेस होता है। इसका मतलब जो हमारे पास ये सॉल्ट बना ये कैसा बना, न्यूट्रल बना, ठीक है। अगला हमारे पास है स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस, इसका मतलब ये भी हमारे पास सॉल्ट कैसा हो गया, न्यूट्रल हो गया। सल्फ्यूरिक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड वीक बेस है, तो कैल्शियम सल्फेट हमारे पास एसिडिक प्रॉपर्टी का हो जाएगा। उसी तरह से अगला हमारे पास है स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस का, तो ये भी हमारे पास हो गया एसिडिक सॉल्ट। फिर ये हमारे पास स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस है, तो इसका नेचर भी कैसा हो गया, एसिडिक हो गया। अगला हमारे पास है H C L N O H, दोनों के दोनों स्ट्रॉन्ग है, तो एन ए सी एल क्या बन गया, न्यूट्रल बन गया। फिर अगला हमारे पास है नाइट्रिक एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, N A O H strong base होता है, तो N A N O three भी क्या हो गया, न्यूट्रल हो गया। कार्बोनिक एसिड वीक होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग होता है, तो सोडियम कार्बोनेट का जो नेचर होगा वो कैसा होगा, बेसिक होगा। और उसी तरह से H C L strong acid हो गया, अमोनियम हाइड्रोक्साइड वीक बेस हो गया, तो N H four C L हमारे पास एसिडिक नेचर का मिलेगा। तो बस इस तरह से हमें आइडेंटिफाई करते जाना है कि कौन सा स्ट्रॉन्ग सॉल्ट है, सॉरी कौन सा स्ट्रॉन्ग एसिड है, कौन सा वीक एसिड है और कौन सा हमारे पास स्ट्रॉन्ग बेस है, वीक बेस है। तो उसी से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि सॉल्ट हमारे पास न्यूट्रल होगा, एसिडिक होगा या फिर बेसिक होगा। तो बस आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, bye bye.